तो भाई लोग कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। Oppo Reno 7 Pro इसको मैंने यूज़ करो लगभग 15 डेज से ज़्यादा टाइम, और आप लोग जानते होंगे एक स्मार्टफोन को अगर एक बंदा 15 डेज से ज़्यादा टाइम यूज़ करेगा तो उसको ऑटोमेटिकली पता चल जाता है उस स्मार्टफोन के अंदर जो अच्छा ही रहता है, जो प्रॉब्लम रहता है। मेरे को भी पता चल गया, इसीलिए आज इस वीडियो में oppo reno 7 Pro का फुल रिव्यू आपके साथ शेयर करने वाला हूँ प्रोस एंड कॉन्स के साथ। वीडियो एंड में मैं आपके साथ शेयर करूंगी स्मार्टफोन कैसा होने वाला है आपके लिए, वो जानने के लिए वीडियो को स्किप मत करके एंड तक ज़रूर देखते रहना। तो चलिए बिना टाइम लेते हुए आज का वीडियो स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले डिज़ाइन से स्टार्ट करना चाहता हूँ। डिज़ाइन मेरे को बहुत अच्छा लगा क्योंकि यहाँ पे जो डिज़ाइन प्रोवाइड करे बैक साइड की तरफ आपको ये जो ग्लास प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा, जो लुक प्रोवाइड करे काफ़ी बढ़िया सा प्रीमियम सा डिज़ाइन के साथ आने वाला है। और साइड में आपको मेटल फ्रेम भी देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है, और, और फ्लैट डिजाइन के साथ आने वाला है। यहाँ पे कैमरा बम के आसपास आपको एक लाइट देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छा लुक के साथ आने वाला है। अगर आप चार्ज में लगाओगे तो यहाँ पे लाइट जल जाएगा और अगर आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन आएगा उसी टाइम जो लाइट जल जाएगा, जो लुक प्रोवाइड करे काफ़ी बढ़िया सा। और स्मार्टफोन इतना ज़्यादा वेट नहीं है और इतना ज़्यादा मोटा भी नहीं होने वाला है, पतला सा स्मार्टफोन होने वाला है। मेरे हाथों में बहुत अच्छी तरीके से फिट हो गया था, जो वन हैंड फील मुझे काफ़ी बढ़िया सा दिखाई दिया था। और एज ए ग्लास प्रोटेक्शन की वजह से मैंने जब बिना बैक केस से यूज भी किया था, कैसेस वगैरह बहुत जल्दी नहीं आ रहा था, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। और यहाँ पे फुल व्यू डिस्प्ले भी देखने को मिल जाता है क्योंकि यहाँ पे आपको एक साइड में 500 सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। तो लुक जो प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पे काफ़ी बढ़िया है। ऐसे भी ये लुक आपको कैसा लग रहा है, क्योंकि डिजाइन कैसा लग रहा है वो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। और आप चलते हैं डिस्प्ले की तरफ। डिस्प्ले मेरे को प्रॉब्लम दिखाई दिया क्योंकि Oppo Reno 6 Pro के अंदर था कर्व डिस्प्ले, इसके अंदर मिल रहा है simple display 6.55 inch full H D plus resolution का एमोलेड डिस्प्ले, जहाँ पे मिलता है फुल व्यू डिस्प्ले क्योंकि यहाँ पे साइड में एक 500 सेल्फी कैमरा मिल जाता है। और इसका बेजल्स नीचे जो चेन काफ़ी छोटा होने वाला है। फ्रंट साइड में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा, एच डी टेन प्लस का सपोर्ट भी रहने वाला है, वाइट एल वन का सपोर्ट रहने वाला है। जब मैंने स्मार्टफोन के अंदर वीडियो मूवी वगैरह देखा था, जो क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा था काफ़ी बढ़िया सा पंछी कलर नेचुरल कलर प्रोवाइड कर रहा था। वीडियो क्वालिटी मेरे को बहुत अच्छा लगा था। लेकिन एक बात दोस्तों, स्मार्टफोन के अंदर रहने वाला है 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, टच सैंपल ठीक ठाक मिला था, लेकिन यहाँ पे 120 हर्ट्ज हायर रिफ्रेश रेट होता तो और भी बहुत अच्छा होता। 120 हर्ट्ज यहाँ पे रिफ्रेश रेट देना चाहिए था ओप्पो को। ऐसे भी दोस्तों आपको क्या लगता है वो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। और स्मार्टफोन को जब मैंने आउटडोर में यूके बाहर में यूज़ किया था, ब्राइटनेस के अंदर से मुझे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दिखाई दिया था। आउटडोर में मैं बहुत अच्छी तरीके से स्मार्टफोन को यूज़ कर पाया था। ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले का क्वालिटी अच्छा मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे कर्व डिस्प्ले देना चाहिए था क्योंकि Oppo Reno 6 Pro के अंदर था कर्व डिस्प्ले। और चलते आप परफॉर्मेंस की तरफ, यहाँ पे परफॉर्मेंस में थोड़ा चेंजेस किया है क्योंकि यहाँ पे जो चिपसेट देखने को मिल रहा है MediaTek Dimensity 1200 max chipset देखने को मिलेगा, जो कि 1200 से थोड़ा ऑप्टिमाइजेशन ज़्यादा किया है, इसीलिए जो गेमिंग परफॉर्मेंस भी मुझे थोड़ा बेटर देखने को मिला था। गेम प्ले करने के टाइम हीट वगैरह भी नहीं देखने को मिला था। ऑब्वियसली गेम अच्छी तरीके से आप स्मार्टफोन के अंदर प्ले कर पाओगे। और ये जो चिपसेट होने वाला है सिक्स एन एम का चिपसेट है, काफ़ी पावरफुल चिपसेट भी होने वाला है। और एक बात, स्मार्टफोन का जो रैम वेरिएंट होने वाला है ट्वेल्व जी बी रैम के साथ two fifty six G B storage देखने को मिलता है, जो एक अच्छी चीज़ है दोस्तों। आप यहाँ पे सेवन जी बी तक रैम बढ़ा सकते हो, क्योंकि आप नाइनटीन जी बी रैम स्मार्टफोन के अंदर यूज कर सकते हो, काफ़ी अच्छी बात है। जब मैंने डेली यूज किया था, क्योंकि ऐप वगैरह ओपन किया था, वहाँ पे मेरे को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दिखाई दिया था। ऐप ओपनिंग काफ़ी फास्ट था। और रैम मैनेजमेंट के बारे में बात करें तो वहाँ पे भी मेरे को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं दिखाई दिया। जो सारे ऐप को मैंने ओपन किया था और बैकग्राउंड में जाकर मैंने जब ओपन किया, लगभग 95% ऐप्स रैम के अंदर था, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। रैम मैनेजमेंट भी अच्छा मिलने वाला है और कलर ओएस 12 के साथ स्मार्टफोन आने वाला है और एंड्रॉइड 11 का सपोर्ट मिल जाएगा, लेकिन एंड्रॉइड 12 का अपडेट बहुत जल्दी स्मार्टफोन के अंदर आ जाएगा। और यहाँ पे कैमरे के बारे में बात करें तो आप सभी लोग जानते होंगे रेनो सीरीज का कैमरा हमेशा बेटर प्रोवाइड करता है। इस बार भी यहाँ पे जो कैमरा क्वालिटी प्रोवाइड करने वाला है काफ़ी बढ़िया सा। मैंने आप लोग को कैमरे के बारे में बताई नहीं करना चाहता हूँ क्या सेंसर मिलने वाला है, तो डायरेक्टली मैं आप लोग को पिक्चर क्वालिटी दिखा देता हूँ, देख सकते हो। जो बैक कैमरा का simple picture quality, protect picture quality, हर एक पिक्चर क्वालिटी देख सकते हो। ऑब्वियसली बहुत अच्छा कैमरा क्वालिटी यहाँ पे Oppo Reno 7 Pro के अंदर मिल रहा है। और सेल्फी कैमरा का भी पिक्चर क्वालिटी देख सकते हो, बहुत अच्छा मिलने वाला है। आप बैक साइड में 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग शूट कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और अगर अपने वीडियो वगैरह शूट भी करोगे तो जो क्वालिटी प्रोवाइड करने वाला है काफ़ी बढ़िया सा। स्मार्टफोन इतना पतला होने के बाद भी यहाँ पे जो आपको बैटरी देखने को मिलेगा 4500 एम एच की पावरफुल बैटरी रहने वाला है और उसके साथ साथ 65 वाट का फास्ट चार्जर। अगर आपका चार्ज खत्म हो जाता तो आप बहुत जल्दी जल्दी चार्ज कर पाओगे, क्योंकि 65 वाट का फास्ट चार्जर आप समझ सकते हो बहुत जल्दी चार्ज कर पाओगे। और यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट सेंसर भी काफ़ी फास्ट होने वाला है। मैंने यहाँ पे टैप करो देख सकते हो ओपन हो रहा है बहुत जल्दी जल्दी इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर। और फेस अनलॉक भी देख सकते हो काफ़ी फास्ट होने वाला है। तो fingerprint sensor and face unlock दोनों आपको अच्छा मिलने वाला है स्मार्टफोन के अंदर। और सारे सेंसर फीचर्स वगैरह आपको स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको 3.5 mm हेडफोन जैक नहीं मिल रहा है। यहाँ पे 3.5 mm हेडफोन जैक देना चाहिए था। ऐसे भी आपको क्या लगता है इस बारे में वो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। और आप बात करते हैं स्मार्टफोन कैसा होने वाले है आपके लिए। ऑब्वियसली अगर अपने ओप्पो का लावर हो और एक अच्छा डिजाइन वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हो और कैमरा बम के आसपास लाइट यूज़ करना चाहते हो तो और जो यहाँ पे कैमरा भी प्रोवाइड करे काफ़ी बढ़िया सा, परफॉर्मेंस भी अच्छा होने वाला है, लेकिन यहाँ पे 120 ट्वेंटी हाइयर रिफ्रेश रेट देना चाहिए था, उसके साथ साथ कर्व डिस्प्ले देना चाहिए था, क्योंकि फ्लैट डिस्प्ले देना चाहिए था। ऐसे भी दोस्तों आपको क्या लगता है इस बारे में वो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। नहीं तो देखा जाए तो अच्छा स्मार्टफोन होने वाला है। अगर आपने ये दो चीज़ कंप्रोमाइज़ कर पाओगे तो आपके लिए स्मार्टफोन बहुत अच्छा होने वाला है। ऐसे भी दोस्तों आपको क्या लगता है वो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। आप स्मार्टफोन लेना चाहते हो कि नहीं वो भी कमेंट में बता सकते हो। उम्मीद करता हूँ आज का जो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर एक लाइक कर देना और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना। इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगली न्यू फेस वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।